हेलो दोस्तों, हिंदी ऑडियो बुक knowledge में आपका स्वागत है और द पावर बुक के बीसवें पार्ट में। अगर इससे पहले के पार्ट आपने नहीं सुने तो वो भी सुन लें, जिनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और कुछ पार्ट के लिंक ऊपर आई बटन पर और कुछ पार्ट के लिंक जब ये वीडियो समाप्त होगी तो एंड में एंड स्क्रीन पर मिल जाएँगे। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में बने बेल के आइकन को प्रेस कर दें। ये बिल्कुल फ्री होता है, इसका कोई भी पैसा नहीं लगता। इससे होगा यह कि मैं जब भी कोई अन्य वीडियो अपलोड करूँगा तो उसकी जानकारी आपको तुरंत मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। शक्ति और आप। खुशी, अच्छाई और जीवन में हमारे लिए आवश्यक हर चीज़ पाने की शक्ति हम में से हर एक के भीतर है। शक्ति वही है, असीमित शक्ति। मुझे एक बार फिर से दोहराने दीजिए। खुशी, अच्छाई और जीवन में हमारे लिए आवश्यक हर चीज़ पाने की शक्ति हम में से हर एक के भीतर है। शक्ति वही है, असीमित शक्ति। ऐसा कहा था दोस्तों रॉबर्ट कॉलियर ने, जो कि रहे थे अठारह से 1950 तक। यह एक नवविचारवादी लेखक थे। हर चीज़ की एक फ्रीक्वेंसी होती है। हर चीज़ की, हर शब्द की एक फ्रीक्वेंसी होती है। हर आवाज़, हर रंग, हर पेड़, जानवर, पौधे, खनिज, हर भौतिक वस्तु की एक फ्रीक्वेंसी होती है। हर प्रकार के भोजन और द्रव की एक फ्रीक्वेंसी होती है। हर स्थान, शहर और देश की एक फ्रीक्वेंसी होती है। वायु, अग्नि, पृथ्वी और जल के तत्वों की फ्रीक्वेंसी होती है। स्वास्थ्य, रोग, अमीरी, गरीबी और सफलता और विफलता सभी की फ्रीक्वेंसी होती है। हर घटना, स्थिति और परिस्थिति की एक फ्रीक्वेंसी होती है। यहाँ तक कि आपके नाम की भी एक फ्रीक्वेंसी होती है। लेकिन आपकी फ्रीक्वेंसी वास्तव में वही है जो आप महसूस कर रहे हैं। आप जो कुछ भी महसूस करते हैं, उसी फ्रीक्वेंसी पर मौजूद चीज़ें आपको जीवन में मिलती हैं। जब आप खुशी महसूस करते हैं और लगातार खुशी ही महसूस करते रहते हैं तो सिर्फ़ खुशहाल व्यक्ति, परिस्थितियाँ और घटनाएँ ही आपके जीवन में आ सकती हैं। यदि आप तनावग्रस्त महसूस करते हैं और लगातार तनावग्रस्त महसूस करते रहते हैं तो व्यक्तियों, परिस्थितियों और घटनाओं के कारण आपके जीवन में सिर्फ़ तनाव ही आता है। देर होने के डर से हुई हड़बड़ी के दौरान आपको इस बात का अनुभव हुआ होगा।
हड़बड़ी एक नकारात्मक भावना है। जैसे सूरज चमकता है, उतनी ही निश्चितता से यह कहा जा सकता है कि जब आप हड़बड़ी में होते हैं और आपको देर होने का डर महसूस होता है तो आप हर विलंब और बाधा को अपनी ओर आकर्षित कर लेते हैं। यह और कुछ नहीं, आकर्षण का नियम है जो आपके जीवन में काम कर रहा है। क्या आप यह बात समझ रहे हैं कि सुबह-सुबह अच्छा महसूस करना कितना महत्वपूर्ण है? यदि आप अच्छा महसूस करने का समय नहीं निकालेंगे तो दिन भर में अच्छी चीज़ें नहीं मिल पाएंगी। इसके विपरीत आपको नकारात्मक चीज़ें ही मिलेंगी। और एक बार जब नकारात्मक चीज़ें आ जाती हैं तो उन्हें बदलने के लिए कहीं ज़्यादा कोशिश करनी पड़ती है, क्योंकि उनके सामने होने पर आप उनमें यकीन करने लगते हैं। इससे सरल उपाय तो यही है कि आप दिन की शुरुआत में ही अच्छा महसूस करने का समय निकालें, ताकि नकारात्मक चीज़ें आपके जीवन में आ ही ना पाएँ। आप अपने एहसास से अपने जीवन की हर चीज़ बदल सकते हैं, लेकिन क्या यह बेहतर नहीं होगा कि आप शुरुआत में ही ज़्यादा अच्छी चीज़ों को अपनी ओर आकर्षित करें? अपने जीवन की फिल्म देखें। जीवन जादुई है। आपके जीवन के एक दिन में जो होता है वह आपके द्वारा देखी किसी भी फतांसी फिल्म से ज़्यादा जादुई होता है। लेकिन होने वाली घटनाओं को आपको उतनी ही एकाग्रता से देखना होगा जितनी एकाग्रता से आप फिल्म देखते हैं। अगर आप फिल्म देखते हैं और किसी फ़ोन कॉल या झपकी की वजह से आपका ध्यान भटक जाता है तो आप घटनाक्रम चुक जाते हैं। आपके दिन की स्क्रीन पर लगातार दिखने वाली आपके जीवन की फिल्म के साथ भी यही होता है। यदि आप उनिंदी अवस्था में ही जीते हैं और सजग नहीं रहते तो आप उन संदेशों और संकेतों को चुक जाते हैं जो लगातार आपको कुछ बता रहे हैं, जीवन में आपको मार्गदर्शन और दिशा दे रहे हैं। जीवन आपकी भावनाओं पर प्रतिक्रिया कर रहा है। जीवन आपसे संवाद कर रहा है। दुर्घटना या संयोग जैसी कोई चीज़ नहीं होती। हर चीज़ की एक फ्रीक्वेंसी होती है और जब कोई चीज़ आपके जीवन में आती है तो इसका मतलब है कि यह आपकी ही फ्रीक्वेंसी पर है। आप जो भी देखते हैं, हर साइन बोर्ड, रंग, व्यक्ति, वस्तु, आप जो भी सुनते हैं, वह हर परिस्थिति और घटना आपकी फ्रीक्वेंसी पर है।
इस संदर्भ में तथ्य इतने आश्चर्यजनक हैं कि ऐसा लगता है जैसे विधाता ने इस ग्रह को विद्युत नियमों के अनुरूप ही बनाया हो। मुझे एक बार फिर से दोहराने दीजिए। इस संदर्भ में तथ्य इतने आश्चर्यजनक हैं कि ऐसा लगता है जैसे विधाता ने इस ग्रह को विद्युत नियमों के अनुरूप ही बनाया हो। ऐसा कहा था दोस्तों निकोला टेस्ला जी ने, जो कि रहे थे अठारह से लेके उन्नीस तक। यह एक रेडियो और अल्टरनेटिव करंट के आविष्कारक थे। कार चलाते समय जब आपको पुलिस की गश्ती गाड़ी दिखती है तो आप अचानक ज़्यादा सतर्क हो जाते हैं। पुलिस की गाड़ी आपको किसी कारण से दिखती है, संभवतः यह आपको संकेत दे रही है, सतर्क रहो। पुलिस की गाड़ी दिखने का आपके लिए इससे ज़्यादा मतलब भी हो सकता है, लेकिन सही जवाब का पता लगाने के लिए आपको यह सवाल पूछना होगा, यह मुझे क्या बताना चाहती है? पुलिस कानून व्यवस्था का प्रतिनिधित्व करती है, इसीलिए पुलिस की गाड़ी इस बात का संकेत हो सकती है कि आपके जीवन में कोई चीज़ अव्यवस्थित है। जैसे जैसे आप अपने मित्र के फ़ोन का जवाब देना भूल गए या आपने किसी चीज़ के लिए किसी को धन्यवाद नहीं दिया। जब आप कोई एंबुलेंस सायरन सुनते हैं तो यह आपको क्या बताना चाहता है? क्या यह आपको यह बताना चाहता है कि आप अपने स्वास्थ्य के लिए कृतज्ञ हों? क्या यह आपको यह बता, क्या यह आपको यह बात याद दिलाना चाहता है कि आप अपने जीवन में मौजूद लोगों के स्वास्थ्य के प्रति प्रेम और धन्यवाद दें? जब आप फायर ब्रिगेड वाहन को बत्तियाँ जलाकर और सायरन बजाते हुए तेज़ी से जाते देखें तो यह आपको बताना चाह रहा है। क्या यह कह रहा है कि आपके जीवन में कहीं पर किसी तरह की आग लगी हुई है, जिसे जिसे आपको बुझाना चाहिए, या फिर यह आपको अपने प्रेम की अग्नि को ज़्यादा तेज़ी से प्रज्वलित करने के बारे में कह रहा है। अपने जीवन में आने वाली चीज़ों का सही अर्थ सिर्फ आप ही समझ सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको अपने आसपास होने वाली चीज़ों के प्रति चौकन्ना रहना होगा, ताकि आप सही सवाल पूछ सकें और संदेश का सही अर्थ समझ सकें।
आपको लगातार संदेश और फीडबैक दिए जाते हैं और ये संदेश आपको जीवन भर मिलते हैं। मैं सुनी हुई हर बात पर गौर करती हूँ, भले ही यह पास खड़े दो अजनबियों की बातचीत हो। यदि उनके शब्द मुझे सुनाई दे रहे हैं तो उनके शब्दों का मेरे जीवन में कोई ना कोई अर्थ है। उनके शब्द मेरे लिए एक संदेश हैं, वे मेरे लिए प्रासंगिक हैं और वे मेरे जीवन के बारे में मुझे फीडबैक दे रहे हैं। यदि यात्रा करते समय मैं किसी साइन बोर्ड पर लिखे शब्द पढ़ती हूँ तो उन शब्दों का मेरे लिए अर्थ होता है। वे मुझे किसी न किसी तरह का संदेश देते हैं, इसीलिए वे मेरे लिए प्रासंगिक हैं। वे मेरे लिए प्रासंगिक हैं क्योंकि मैं भी उसी फ्रीक्वेंसी पर हूँ जिस पर वे हैं। यदि मैं किसी दूसरी फ्रीक्वेंसी पर होती तो उस साइन बोर्ड पर मेरी नज़र ही नहीं पड़ती या वह बातचीत मुझे सुनाई ही नहीं देती। दिन भर मेरे आसपास की हर चीज़ मुझसे कुछ कह रही है, मुझे लगातार फीडबैक और संदेश दे रही है। अगर कभी मेरे मन में यह विचार आता है कि मेरे आसपास के लोग पहले जितने खुश नहीं हैं या मुस्कुरा नहीं रहे, तो मैं समझ जाती हूँ कि मेरी भावना की फ्रीक्वेंसी नीचे पहुँच गई है। मैं तुरंत अपनी प्रिय चीज़ों को एक एक करके तब तक याद करने लगती हूँ जब तक कि मैं ज़्यादा खुश नहीं हो जाती। हमें खुद में वह बदलाव लाना चाहिए जो हम संसार में देखना चाहते हैं। ऐसा कहा था दोस्तों महात्मा गांधी जी ने, जो कि रहे थे अठारह सौ उनहत्तर से 1948 तक भारत के राष्ट्रपिता। अपना गोपनीय प्रतीक। आप प्रेम की शक्ति के भौतिक प्रमाण देखने की इच्छा करके आकर्षण के नियम के साथ खेल सकते हैं। किसी ऐसी चीज़ के बारे में सोचें जिससे आप प्रेम करते हो। इस चीज़ को प्रेम की शक्ति का प्रतीक बना लें। जब भी आप अपने प्रतीक को देखेंगे या सुनेंगे तो आप जान जाएँगे कि प्रेम की शक्ति आपके साथ है। मैंने तेज चमकदार प्रकाश को अपना प्रतीक बनाया है। अगर सूरज से मेरी आँखें चौंधिया जाती हैं या धूप किसी चीज़ से परावर्तित होकर मेरी आँखों पर चमकती है या मुझे कोई चमकदार चीज़ दिखती है तो मैं तुरंत यह निष्कर्ष निकाल लेती हूँ कि यह प्रेम की शक्ति है और यह और यह मेरे साथ है।
जब मैं खुशी और प्रेम से सराबोर होती हूँ तो मुझे अपने चारों तरफ़ की हर चीज़ में प्रकाश चमकता दिखाई देता है। मेरी बहन ने इंद्रधनुष को अपना प्रतीक बनाया है और प्रेम और कृतज्ञता से सराबोर होने पर उसे चारों ओर प्रकाश और सभी प्रकार के इंद्रधनुष दिखाई देते हैं। आप अपने प्रतीक के रूप में तारों, सोना चांदी, किसी रंग, जानवर, पक्षी, पेड़ या प्रिय फूल का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप शब्दों या आवाज़ों को भी अपना गोपनीय प्रतीक बना सकते हैं। बस यह सुनिश्चित करें कि आप जो भी चीज़ चुनें, उससे आप बेइंतहा प्रेम करते हों। यदि आप चाहें तो चेतावनी के संकेत वाला प्रतीक भी चुन सकते हैं, जिसके माध्यम से प्रेम की शक्ति आपको सतर्क रहने का संदेश दे रही है। सतर्क रहने का संदेश दे रही हो। वास्तव में आपको संदेश और चेतावनियाँ हर वक्त मिलती रहती हैं। जब आप कोई चीज़ गिराते हैं, जब आप फिसलते हैं, जब आपके कपड़े किसी चीज़ में उलझते हैं या जब आप किसी चीज़ से टकराते हैं तो ये सभी चेतावनियाँ और संदेश हैं जो आपको बता रहे हैं कि आप अपने विचारों या भावनाओं को बदल लें। जीवन में संयोग या दुर्घटना जैसी कोई चीज़ नहीं होती। हर चीज़ समकालिक है, क्योंकि हर चीज़ की एक फ्रीक्वेंसी होती है। यह जीवन और क्रियाशील ब्रह्मांड की भौतिकी है। जब मैं सौर तंत्र को देखता हूँ तो मैं देखता हूँ कि गर्मी और प्रकाश की उचित मात्रा को पाने के लिए पृथ्वी सूर्य से सही दूरी पर है। यह संयोग नहीं हो सकता। ऐसा कहा था दोस्तों आइजैक न्यूटन ने, जो कि रहे थे 1643 से 1727 तक। यह एक गणितज्ञ और भौतिक शास्त्री थे। जीवन जादुई है। प्रेम के साथ मेरा एक अद्भुत संबंध है, जो बहुत ही जादुई और रोमांचक है। मैं आपको बताना चाहूँगी कि मैं इस ज्ञान के साथ हर दिन कैसे जीती हूँ। जब मैं हर सुबह उठती हूँ तो मैं जीवित रहने और अपने जीवन में मौजूद हर व्यक्ति और हर चीज़ के लिए कृतज्ञ होती हूँ। मैं हर सुबह प्रेम महसूस करने और इसे संसार में बाहर प्रेषित करने में पंद्रह मिनट का समय लगाती हूँ।
मैं आने वाले दिन की कल्पना करती हूँ। मैं प्रेम महसूस करते हुए यह कल्पना करती हूँ कि मेरा दिन अच्छा गुजरेगा। जब भी मैं कोई चीज़ करने वाली होती हूँ तो उससे पहले मैं प्रेम महसूस करते हुए यह कल्पना करती हूँ कि मेरे दिन में हर चीज़ अच्छी होगी। मैं जो भी चीज़ करती हूँ उसमें मैं प्रेम की शक्ति को अपने आगे भेज देती हूँ। इसके लिए मैं किसी भी चीज़ को करने से पहले अपने भीतर ज़्यादा से ज़्यादा प्रेम महसूस करती हूँ। जब तक मुझे अच्छा महसूस ना हो रहा हो, तब तक मैं कोई भी महत्वपूर्ण चीज़ नहीं करती हूँ। ईमेल या पैकेज नहीं खोलती हूँ और महत्वपूर्ण फ़ोन कॉल ना करती हूँ, ना ही सुनती हूँ। जब मैं सुबह कपड़े पहनती हूँ तो अपने कपड़ों के प्रति बहुत कृतज्ञता महसूस करती हूँ। समय बचाने के लिए मैं यह सवाल भी पूछती हूँ, आज पहनने के लिए सबसे उपयुक्त पोशाक कौन सी है? कुछ साल पहले मैंने आकर्षण के नियम और अपनी पोशाक के साथ एक खेल खेलने का निर्णय लिया। यह स्कर्ट उस टॉप के साथ जमेगी या नहीं? इस तरह के सवाल कई बार पूछने, कई बार तालमेल नहीं जमने के कारण कपड़े पहनने और उतारने के बजाय जिससे तालमेल गड़बड़ाने वाली ज़्यादा चीज़ें आकर्षित होती हैं। मैंने अपनी पोशाक का चयन प्रेम की शक्ति के हवाले कर दिया। मैंने सिर्फ यह कल्पना की कि अगर मेरी पहनी हुई हर चीज़ बेहतरीन दिखे तो कैसा महसूस होगा। अब मैं यह कल्पना करती हूँ, इसे महसूस करती हूँ और यह सवाल पूछती हूँ, मैं आज क्या पहनूँगी? हैरानी की बात यह है कि अब मेरी पोशाक अपने आप बहुत अच्छी दिखती और महसूस होती है। सड़क पर चलते समय मैं सचेत रहती हूँ और आसपास से गुजरने वाले लोगों को गौर से देखती हूँ। मैं प्रेम के विचार और भावनाएँ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की ओर भेजती हूँ। मैं हर व्यक्ति का चेहरा देखकर अपने भीतर प्रेम महसूस करती हूँ और यह कल्पना करती हूँ कि यह उन्हें मिल गया है। मुझे यह बात अच्छी तरह मालूम है कि प्रेम की शक्ति ही प्रचुर धन दौलत, मधुर संबंध, बेहतरीन सेहत और हर व्यक्ति की हर प्रिय चीज़ का स्रोत है। इसीलिए मैं लोगों की ओर प्रेम भेजती हूँ, क्योंकि मैं जानती हूँ कि ऐसा करते समय मैं उन्हें वही चीज़ भेज रही हूँ जिसकी उन्हें ज़रूरत है।
जब मैं किसी व्यक्ति की कोई खास ज़रूरत देखती हूँ, उदाहरण के लिए जिसके पास अपनी मनचाही चीज़ खरीदने के पैसे नहीं होते हैं, तो मैं उसकी ओर धन की प्रचुरता के विचार भेजती हूँ। यदि कोई व्यक्ति विचलित दिखता है तो मैं उसकी ओर खुशी भेजती हूँ। यदि कोई तनावग्रस्त और हड़बड़ी में दिखता है तो मैं उसकी ओर शांति और खुशी के विचार भेजती हूँ। जब मैं किराना खरीदने के लिए पैदल चलती हूँ या कार में जाती हूँ, जब भी मैं लोगों के बीच होती हूँ तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा प्रेम भेजने की कोशिश करती हूँ। मैं यह भी जानती हूँ कि जब भी मैं किसी व्यक्ति की किसी खास ज़रूरत को देखती हूँ तो यह मेरे लिए एक संदेश है कि मुझे अपने जीवन में धन, खुशी, शांति और आनंद के लिए कृतज्ञ होना चाहिए। हवाई जहाज़ में यात्रा करते समय मैं हर एक की ओर प्रेम भेजती हूँ। रेस्तरां में भी मैं लोगों और भोजन के प्रति प्रेम प्रेषित करती हूँ। संगठनों या कंपनियों से संपर्क करते समय या स्टोर में शॉपिंग करते समय भी मैं आसपास के सभी लोगों की ओर प्रेम भेजती हूँ। जब मैं कहीं जाने के लिए अपनी कार में बैठती हूँ तो मैं कल्पना करती हूँ कि मैं खुशी खुशी और अच्छी तरह घर लौट आई हूँ और मैं कहती हूँ, आपको धन्यवाद। जब मैं कार चलाने वाली होती हूँ तो मैं पूछती हूँ, किस सड़क से जाना सबसे अच्छा रहेगा। जब भी मैं अपने घर के बाहर या अंदर जाती हूँ तो मैं हर बार अपने घर के लिए धन्यवाद देती हूँ। जब मैं सुपरमार्केट में शॉपिंग करती हूँ तो मैं पूछती हूँ, मुझे और किस चीज़ की ज़रूरत है और क्या मेरे पास हर चीज़ है? मुझे हमेशा सही जवाब मिल जाता है। निश्चित रूप से ज्ञान एक ताला है और इसकी चाबी है सवाल। निश्चित रूप से ज्ञान एक ताला है और इसकी चाबी है सवाल। ऐसा कहा था दोस्तों जाफ़र अल सादिक ने। ऐसा कहा था दोस्तों, निश्चित रूप से ज्ञान एक ताला है और इसकी चाबी है सवाल। ऐसा कहा था दोस्तों जाफ़र अल सादिक ने, सादिक जी ने, जो कि रहे थे 702 से सात सौ पैंसठ। यह एक मुस्लिम आध्यात्मिक गुरु थे। हर दिन मैं कई सवाल पूछती हूँ, कई बार तो सैकड़ों की तादाद में मैं पूछती हूँ, आज मेरा प्रदर्शन कैसा है, मुझे इस स्थिति में क्या करना चाहिए, सबसे अच्छा निर्णय क्या है, इस समस्या का समाधान क्या है, मेरे लिए सबसे अच्छा चुनाव कौन सा रहेगा, क्या यह व्यक्ति या कंपनी सही है, मैं बेहतर कैसे महसूस कर सकती हूँ, मैं अपनी भावनाओं को ज़्यादा ऊपर कैसे उठा सकती हूँ।
मुझे आज कहाँ प्रेम देना चाहिए? मैं और किस चीज़ के लिए कृतज्ञ हो सकती हूँ? जब आप सवाल पूछते हैं तो आपको जवाब अवश्य मिलेगा, लेकिन आपको अपने सवालों के जवाब देखने या सुनने के लिए सतर्क और जागरूक रहना होगा। यह जवाब किसी चीज़ को पढ़ने, सुनने या सपने देखने से भी मिल सकता है। कई बार जवाब मिलने में थोड़ी देर लगेगी और कई बार आपके मन में सवाल का जवाब तुरंत कौंध जाएगा, लेकिन एक बात तय है कि जवाब हमेशा मिलेगा। अगर मैंने अपनी चाबी किसी गलत जगह रख दी है तो मैं पूछती हूँ, मेरी चाबी कहाँ है? मुझे हमेशा जवाब मिल जाता है, लेकिन यह सिलसिला यहीं नहीं रुकता। चाबी मिलने के बाद मैं एक और सवाल पूछती हूँ, यह घटना मुझे कौन सा संदेश देना चाहती है? दूसरे शब्दों में, मैंने अपनी चाबी गलत जगह क्यों रखी? क्योंकि हर चीज़ के होने का एक कारण होता है। दुर्घटना या संयोग जैसी कोई चीज़ नहीं होती। कई बार मुझे यह जवाब मिलता है, अपनी रफ्तार धीमी कर लो, तुम हड़बड़ी में काम कर रही हो। कई बार जवाब यह होता है, तुम्हारा पर्स तुम्हारे हैंडबैग में नहीं है। यह सुनकर जब मैं देखती हूँ तो जहाँ मुझे चाबी मिली थी वहीं पर मेरा पर्स भी रखा मिलता है। कई बार मुझे तुरंत जवाब नहीं मिलता, लेकिन जब मैं दरवाजे से बाहर निकल रही होती हूँ तब फ़ोन की घंटी बजती है और मुझे यह समाचार मिलता है कि मैं जिस अपॉइंटमेंट के लिए जा रही थी वह रद्द हो गया है। इससे मैं समझ जाती हूँ कि मेरी चाबी किसी सकारात्मक कारण से गलत जगह पर पहुँच गई थी। जीवन जिस तरह काम करता है मुझे उससे प्रेम है, लेकिन जब तक आप सवाल नहीं पूछेंगे तब तक आपको कोई जवाब या फीडबैक नहीं मिल सकता। कई बार जीवन मेरी तरफ कोई मुश्किल समस्या उछाल देता है। ऐसा होने पर मैं समझ जाती हूँ कि मैंने ही इसे अपनी ओर आकर्षित किया है। मैं हमेशा खुद से पूछती हूँ कि मैंने उस समस्या को अपनी ओर कैसे आकर्षित किया ताकि मैं इससे इससे, ताकि मैं इससे सबक सीख सकूँ और वह गलती दोबारा ना करूँ। मुझे जो भी चीज़ मिलती है उसके बदले में मैं दुनिया को ज़्यादा से ज़्यादा प्रेम देती हूँ। मैं हर चीज़ और हर व्यक्ति में अच्छाई की तलाश करती हूँ। मैं हर चीज़ के लिए कृतज्ञ होती हूँ और प्रेम देते समय मैं प्रेम की शक्ति को खुद पर हावी होते महसूस करती हूँ।
खुद को इतने प्रेम और आनंद से सराबोर पाती हूँ कि मेरी सांस ही थम जाती है। जब आप हर मिलने वाली चीज़ के बदले में प्रेम देने की कोशिश करते हैं, तब प्रेम की शक्ति उस प्रेम को कई गुना कर देती है। नतीजा यह होता है कि और ज़्यादा प्रेम आपकी ओर लौटता है। जीवन में एक बार अगर आपको इसका अनुभव हो गया तो आप दोबारा कभी पहले जैसे नहीं रहेंगे। ओके दोस्तों, इसी के साथ ये वीडियो समाप्त करते हैं। मिलते हैं आपसे इसके नेक्स्ट पार्ट में या किसी अन्य वीडियो में। और अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, मित्रों में, प्रियजनों में शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। धन्यवाद।